जनपद बांदा के कसवा कमासिन में नेत्र एवाम शुगर जांज शिविर का किया गया आयोजन कमासिन में विकास खंड स्टरिय नेत्र शिविर का आयोजन आधर्श ग्रामीन उत्थान समिती मेन की सयोज कत्व में संपन हुआ शिविर में 215 मरीजों का परीक्षन किया गया फालो अपके अंतरगत 65 मरीजों को चश्मा दिये गए 48 मरीज मोत्याबिन से पीडित पाए गए जिसमें 42 मरीजों को लेंस प्रत्यारोपन के लिए सद्गुरु नेत्र चिकित सालिय जानकी कुन व्ये जा गया 57 मरीजों का विजन चेक किया गया उन्हें चश्मा वदवाय दी गई 45 मरीजों में आखों की कई बीमारियां ग्लुकोमा रेटीना आधी की बीमारियां पाये जाने पर निशूक दवा दी गई जानकी कुन से आए डॉक्टर पंकज गुपता नेत्र सहायक राजाराम सेन काउंसलर, ब्रिजेश यादव उप्टिकल, मनीश त्रिपाठी मेडिसन, धर्मेंदर नेत्र सहायक ने मरीजों की विदिवत जाच की शिविर में निशूक शुगर जाच भी की गई शुगर जाच है तुजानकी कुन चिकित साल्य से आए डॉक्टर श्याम बाभू द्विवेदी, डॉक्टर रोहित लखेरा, डॉक्टर विपिन कुमार सोनी, डॉक्टर विजय शंकर तिवारी काउंसलर, डॉक्टर मनोज प्रजापती जाच सहायक वो डॉक्टर सुभाष ने 145 मरीजों का शुगर लेवल चेक किया, जिसमें शुगर के गमवीर 26 मरीज पाए गए जिनका शुगर लेवल बढ़ा हुआ था आधुनेक मशीनों द्वारा उनके आँख के परदे की जाच की गई रिपोर्ट प्रभंजन कुमार गुपता जिला समवाद दाता बांदा एवीप भारत न्यूस चैनल अच्छा इनमें कोई गंभीर निकले इनमें से चार-पांच सस्पेंस केस हैं तो उनको क्या किया जाएगा उनको बताएंगे किस डेट में आपको आना है अच्छा तो उनका इलाज कहां होगा अच्छा वहीं परचान की पुन वे अच्छा ठीक है आपका सुबनाम और आपका अच्छा आपका